राजिस्थान के एक छोटे से गाव में भीम सिंग का बड़ा सा परिबार उसकी पुष्टेनी हवेली में रहता था उनके गाव में सभी मर्द लंबी-लंबी मूझ रखते थे भीम सिंग के परिवार में भी सभी मर्दों की लंबी-लंबी मूझे थी लेकिन उनके सबसे छोटे पौते चेतन को मूझ रखना बिल्कुल पसंद नहीं था और उसने एक दिन बिना किसी को बताए अपनी मूझे कल्लूनाई से कटवा दी जिसके बाद घर में हंगामा हो गया नालायक हमारे कुल का नाम खराब करेगा हमारे परिवार के सभी मर्दों ने कभी अपनी मूझों पर कैंची नहीं चलवाई और तू ना मुराद मूझों को साव करवा कर आ गया तूने ऐसी शर्म ना खरकत करके मेरा सर शर्म से जुका दिया है कितना अभिमान था मुझे अपनी मूझों पर और मैं हमेशा कहा करता था कि मेरे बेटे मेरा नाम रोशन करेंगे वो मुझसे भी लंबे मूझे रखेंगे लेकिन तूने तो मेरी इज़त मिट्टी में मिला दी अरे नालायक कम से कम अपने भाई से ही कुछ सीख लेता घर वाले चेतन को मूझे कटवाने के लिए बहुत भला बुरा कहते हैं तेकिन घर पर ही नहीं चेतन को गाउं के लोग भी बहुत भला बुरा कहते हैं और कोई भी उससे सीधे मूझ बात नहीं करता एक दिन घर वालों और गाउं वालों के विवहार से दुखी होकर चेतन घर छोड़कर चला जाता है वो गाउं से बहुत दूर निकलाता है और एक बड़े से पेड़ के पास आकर रुखता है वो कुछ देर पेड़ के नीचे विश्राम करने के लिए बैट जाता है अचानक उसे किसी के जोर जोर से खर्राटे की आवाज सुनाई पड़ती है वो इधर उदर देखता है और उसे कोई दिखाई नहीं पड़ता वो घूम कर पेड़ के दूसरी तरफ जाता है तो वहाँ एक महात्मा गहरी नीद में सो रहे थे उन महात्मा जी की भी लंबी लंबी मूँचे थी चेतन को उन महात्मा जी की शकल में अपने दादा जी की शकल नजर आ रही थी महात्मा जी की लंबी मूचे देखकर चेतन के मन में ख्याल आता है क्यों न अब इन महात्मा जी की मूच निकाल कर अपने मूँपर लगा ली जाए घरवाले मूचे देखेंगे, खुश हो जाएंगे और अकेले में इन नकली मूचों को मैं निकाल दूँगा, घरवाले भी खुश और मैं भी खुश चेतन आसपास देखता है तो उसे एक पौधा दिखाई देता है, जिसके पत्तों का पेस्ट बनाकर किसी को यदि सुखा दिया जाए तो वो बेहोश हो सकता है, चेतन उस पौधे के पत्तों का पेस्ट बनाकर बहात्मा जी को सुखा देता है, तो वो और भी गहरी नींद में सो जाते हैं तब चेतन चुपके से अपने बैग में रखे चाकू की मदद से उनकी मूझे निकाल लेता है नकली मूझ लगाकर चेतन घर पहुंचता है जहां घर वाले उसे पहचान नहीं पाते अरे क्या हो गया आप लोगों को, मुझे पहचान क्यों नहीं रहे हो, मैं चेतन हूँ चेतन, तुने तो अपनी मूझ करवा दी थी ना, तो ये मूझ कहां से आ गई, तु चेतन नहीं, कोई बहरूपिया है अरे दादा जी, मैं आपका पोता चेतन हूँ, मैं जब घर से दूर जा रहा था तो, मुझे आप लोगों की बहुत याद आ रही थी मैं आप लोगों के पास घर आना चाहता था, लेकिन आप लोगों का दिल दुखा कर किस मूझ से वापस आता तभी मेरी नजर रास्ते में पड़ती एक दुकान के बोड पर गई, उस पर एक चीज का नाम लिखा था, जिसे लगा कर सर और मूझों के बाल उग सकते हैं, तो बस मैंने अपनी गलती का पश्चताब कर लिया, और वो तेल खरीद लिया, और अपनी मूँ पर लगा लिया जिसका परणाम ये हुआ कि मेरी भी आपके जैसी बड़ी-बड़ी मूझें आ गई, अच्छा, हरे वा, बेटा, तुने तो मेरा दिल खुश कर दिया, मेरी इच्छा पूरी कर दी उस दिन के बाद चेतन घर में सभी घरवालों के साथ खुशी रहने लगा, कुछ दिनों बाद गाउं में मूचों की प्रतियोगिता होने पाली थी, जिसमें गाउं के मर्द अपनी मूचों से अलग-अलग कर्दब करवाके दिखाते थे, भीन सिंग चेतन को उस प्रतियो दादा जी और घरवालों की जित से चेतन प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए राजी हो जाता है, अब ये नकली मूचों के खेल ज्यादा दिन तक नहीं चलने वाले, प्रदियोगिता में चेतन को सबसे पहले मूचों की सहयता से एक ट्रैक्टर खींचने को कहा जाता है चेतन बहुत घबरा जाता है उसकी नकली मूचों की पोल पूरे गाउं के सामने खुलने वाली थी वो ट्रैक्टर पर मूचे बांद कर खींचता है मगर ये क्या, ट्रैक्टर तो आसानी से खीच रहा था, जेतन बहुत हैरान रह जाता है, एक अन्य कार्य में उसे मूच की सहायता से एक खंबे को उखाड़ना था, जेतन मूच की सहायता से वो भी आसानी से कर देता है, जेतन समझ जाता है कि उसकी मूच मामूली नहीं, बल् प्रतियोगिता जीत जाता है अब चेतन घरवालों की नजर बचा कर हर छोटे बड़े काम अपनी मूच की मदद से करने लगता है एक दिन उसे कुछ पैसों की जरूरत पड़ती है मेरी प्यारी मूच मुझे पैसों की जरूरत है जा मेरे लिए कहीं से कुछ पैसे लेकर आ चेतन मूच को चोरी करते देख कर भी कुछ नहीं कहता अब वो मूच से इसी तरह से काम कराने लगता है एक दिन चेतन मूच को एक दुकान से एक जूस की बोटल चुराने को कहता है क्योंकि उससे बहुत प्यास लगी थी और उसके पास उस समय जूस के लिए पैसे नहीं मूच को बोतल चुराती हुए तो कोई नहीं देख पाता लेकिन चेतन के हाथ में अपनी दुकान की बोतल देखकर दुकांदार उससे पैसे मांगता है दुकांदार अपनी दुकान पर काम करने वाले लड़कों से चेतन की पिटाई करवाता है चेतन को बहुत गुस्सा आता है लेकिन वो कुछ नहीं कर पाता मूच को ये सब करके बहुत मज़ा आता है अब मूच इसी तरह चेतन को परिशान करने लगती है एक दिन चेतन बाजार जाता है तो वहाँ गरम गरम समोसों की खुश्पु से उसका समोसे खाने का मन करता है तो वो मूच से उसके लिए समोसे लाने को कहता है मूच समोसे लाती है और गरम गरम समोसा चेतन के हाथ में रख देती है चेतन का हाथ जल जाता है तो वो चिल लाने लगता है मूच को इसमें बहुत मज़ा आता है अब मूच इसी तरह चेतन को बहुत परिशान करने लगती है चेतन मूच को काटने की सोचता है लेकिन ये क जैसे ही वो मूझ काटने के लिए कैंची उठाता है कैंची उसके हाथ से दूर जा गिरती है फिर मूझ वो कैंची उठाकर चेतन के सारे के सारे बाल काटकर उसको गंजा कर देती है अब चेतन बहुत परेशान हो जाता है और उस मूझ से चुटकारा पाना चाहता है वो उन म मूच्छों से चुटकारा दिलवाईए, मूच्छ से चुटकारा, बच्चा, मैं एक सादू हूँ, ओई ना यह नहीं, जो तुम्हारी मूच्छे काटोंगा, जाओ यहाँ से, महत्मा जी, पहले मेरी पूरी बात तो सुन लीजिए, चेतन महत्मा जी को उनकी मूच्छ काटन का अब भुगतो अब जिन्दगी भर के लिए जेलो इन मूचों को महात्मा जी मुझे एक शमा कर दीजिए मुझसे बहुत बड़ी भूलो गई मैंने बहुत बड़ा पाप किया है मुझे एक शमा कर दीजिए कृपया मुझे इन मूचों से छटकारा दिनवा दीजिए महात् पेटा, इस मूझ को तो अब मैं वापस नहीं ले सकता, लेकिन हाँ, मैं इसके प्रवाब को जरूर बदल सकता हूँ, तुम्हें मुझ से वादा करना होगा कि अब तुम इन मूझों का दुरूप योग नहीं करोगे, इनकी सहायता से दूसरों की मदद करोगे, मैं वादा कर महत्मा जी मूझों को अपने हाथ में लेकर आखे बंद कर कुछ मंत्र पड़ते हैं इसके बाद चेतन वापस घर आ जाता है और उसके घर पहुंचने तक उसके सर के बाल भी वापस आ जाते हैं उसके बाद से चेतन मूझों की सहता से हमेशा दूसरों की मदद करता है मीनु और उसकी मा पार्वती बहुत गरीबी का जीवन बिता रहे थी मा बड़ी बड़ी इमारतों में इटे गारे ढोने का काम करती थी कुछ दिनों पहले ही वै गिर पड़ी और उनके पैरों में मोच आ गई घर में जो कुछ था खतम हो चुका था मा आज हम क्या खाएंगे उसकी मा लंगडाते हुए उठी और आटे का बरतन जाड़ कर मीनु को दिया उसने चार रोटियां बनाई जैसे ही खाने बैठी तभी एक फकीर की आवाज आई कुछ खाने को दे दो बहुत भूखा हूँ मा फकीर को क्या दूँ मेरी दो रोटि ले जाकर दे दो और तुम अपनी दो रोटियां खालो मीनु ने दो रोटियां अचार के साथ फकीर को ले जाकर दे दी फकीर ने रोटियां खाली और बोला बच्चा तेरा भंडार भरा रहे बाबा ये आखरी रोटियां थी, मंडार कहां से भरा रहेगा अरे बेटी, तेरे बिच्छौने के नीचे एक पर्स बढ़ा है, उसमें पैसे भरे हैं, क्यों परेशान हो रही है बाबा, अब यहीं रुखना, मैं अभी आई मीनू भाग कर बिच्छौने के नीचे देखती है, तो वहाँ वाकई में एक पर्स नोटों की गड़ी से भरा रहता है बाबा ने सच कहा था मा, ये देखो क्या है, क्यों इतना चिल्ला रही हो मीनू? मीनू भाग कर बाहर जाती है, तो बाबा जा चुके थी मा, बाबा को कैसे पता कि हमारे बिच्छौने के नीचे एक पर्स पैसों से भरा पड़ा है पता नहीं बेटी, ये तो हमें भी नहीं पता, चल, पैसे गिन कर देख मा, इसमें तो पूरे दो हजार रुपे हैं, तो जा, बाजार से जाकर आटा, दाल, चावल, आलू, प्याज और एक सबजी लेकर आजा भर पेट खाना खाएंगे, भला हो इस फकीर बाबा का मीनों बाजार से सारा समान खरीद कर ले आती है, फिर मा की दर्द की गोलिया खरीदने के लिए पर्स खोलती है, तो हैरान हो जाती है, उसमें दो हजार रुपे अभी भी रखे थी मा, मैंने कितना समान खरीद लिया, फिर भी ये पैसे जस्केत तस रखे है क्या कह रही है तु, ला मुझे देपर्स वो खुद पैसे गिनने लगती है, फिर कहती है, अच्छा चल, मेरी सहायता कर, कुछ खाने को बना लेती हूँ मा, मैं बना देती हूँ, तु आराम कर, आज तो मैं बहुत खुश हूँ, हाँ, आज मैं किसी अच्छे डॉक्टर के पास तुझे लेकर तेरा पैर भी दिखा देती हूँ ये बहुत तकलीव दे रहा है मीनू खाना बनाती है, खाकर दोनों आराम करते है, फिर शाम को डॉक्टर के पास जाते है ये पत्ता दस गोलियों का आएगा, लेकिन दो-चार गोलियां खाते ही पै ठीक हो जाएगा इंजेक्शन लगा देता हूँ, थोड़ा जल्दी आराम आ जाएगा मीनू ने पैसे निकाल कर दे दिये, उसके बाद दुकान से दवा भी ले ली और घर आकर पर्स खोला मा इसमें तो पूरे दो हजार रुपे अभी भी बचे है चल बेटी, हमारे साथ ये जादोई पर्स उसी फकीर के आशिरवात से आया है हम भी इसके पैसे किसी नेक काम में ही लगाएंगे हाँ मा तु ठीक कह रही है दोनों मा बेटी घर आ गई सुबह जब मीनू सो कर उठी तो देखा मा का पैर एक बार दवा खाते ही ठीक हो गया वे ठीक से चल पा रही थी मा तुझे नहीं लगता कि तेरे पैरों के ठीक होने के पीछे दवा का असर कम और पर्स का जादू अधिक है हाँ मैं भी यही सोच रही हूँ अभी वो दोनों बाती ही कर रही थी तब ही उसकी मा ने कहा मीनू जरा पास के दुकान से दूद लेकर आ खीर बनाते हैं थोड़ा बादाम और किश्मिश भी ले आ ना पहले भोग लगाएंगे और फिर हम खाएंगे मीनू ने पर्स से पैसे निकाले और दुकान की तरफ जाने लगी जब वो दूद लेकर वापस आ रही थी तब उसने देखा कि उसके घर के पास दो बच्चे खड़े होकर रो रहे थी क्या हुआ? क्यों रो रहे हो तुम लोग? क्या चाहिए तुम्हें? दीदी, हमारी मा हमें चोड़ कर चली गई हम कहा जाएंगे समझ में नहीं आ रहा है कहा गई तुम्हारी मा? उसने कहा था कि तुम लोग यहीं बेटो मैं अभी कुछ खाने पीने के लिए लेकर आती हूँ पर पूरी रात बीद गई वो अभी तक नहीं आई मीनू को उन बच्चों पर बहुत दया आई दोनों को लेकर घर आई और अपनी मा से बताया बहुत अच्छा किया जो तुम इन बच्चों को घर ले आई वरना बच्चे चुराने वाले इनके हाथ पैर तोड़कर भीट मंगवाते बोलू और गोलू तुम लोग पहले कुछ खालो फिर हम तुम्हारी मा को ढूरने जाएंगे मीनू और उसकी माने खीर पूरी बनाई भगबान को भोग लगाया और फिर सबने खीर और पूरियां खूब मन से खाई दीदी हमने इतना अच्छा और इतना सारा खाना शायद पहली बार खाया है इसलिए हमें बहुत नीद आ रही है अच्छा चलो तुम दोनों सो जाओ जब भोलू और गोलू सो गए मीनू एक काम करते हैं हम अनाद बच्चों को अपने पास रखेंगे और उन्हें भर पेट भोजन करवाएंगे हमारे पास पैसों से भरा पर्स है इश्वर ने चाहा तो हमारा पर्स कभी खाली नहीं होगा जब बच्चे उठे दीदी हम उसी जगा पर जाकर इंतजार करते हैं शायद हमारी माँ हमें ढून रही हो ठीक है जाओ पर अगर वो ना आए तो सीधे यहां आना मैं तुम्हारे लिए खाना बना कर रख दूँगी दोनों बच्चों के जाने के बाद माँ हमने तो कितने दिनों के बाद भरपूर खाना खाया है न हाँ बेटी अभी तक तो हम दाने दाने के महताज थे बच्चों को गए काफी देर हो गई थी मा मैं जाकर देख कर आती हूँ शायद वो अभी तक अपनी मा की राह देख रहे होंगे अब तो शाम भी हो गई है जब वो बाहर गई तो उसने देखा दोनों रोते-रोते उसके घर के पास ही बैठे थे बोलू गोलू मैंने कहा था न कि अगर तुम्हारी मा नहीं आएगी तो घर आ जाना दीदी, हमारी मा को कुछ हो तो नहीं गया हमने सोचा था शायद शाम होने तक आ जाएगी पर वो अभी तक नहीं आए तुम दोनों रोना बन करो चलो, घर चले, आज से हमारे पास ही रहना बच्चों को लेकर वे घर आ गई, सबने खाना पीना खाया और सो गई कुछ दिन बच्चे उदास रहे, पर थोड़े ही दिनों में मीनू और उसकी मा से खूब हिल मिल गए अब वो इसी घर को अपना घर समझने लगे मा, हम एक बड़ा सा घर ले लेते हैं और भोलू और गोलू जैसे बच्चों के लिए बाल आश्रम बनाते हैं जब ये बच्चे आये हैं, तब से मैं यही सोच रही थी कुछी महीनों में उन्होंने एक बड़ा सा घर ले लिया पार्वती और मीनू एक बार राशन खरीदने गई थी वहाँ कुछ अनात बच्चों को देखकर उनके मन में दया आई वे उन्हें अपने बाल आश्रम में ले आए ऐसे ही जहां कहीं भी उन्हें असहाई बच्चा दिखता वो उनको ले आती अब करीब पचास बच्चे उनके बड़े से घर में रहने लगे मिनु मुझे लगता है कि हमें बच्चों को स्कूल भेजना चाहिए हाँ मा बैसे भी ही सारे दिन उदास पड़े रहते हैं सभी बच्चों का पास के ही सरकारी स्कूल में दाखिला हो गया धीरे धीरे उनके बाल आश्रम का इतना नाम हो गया कि आस पड़ोस में रहने वाले लोग उनके दुश्मन बन गए एक दिन उनके पड़ोस की ही एक औरत पुलिस साथ लेकर आई और उनके बाल आश्रम का फाटक जोर जोर से खट-खटाना शुरू किया फाटक खुलते ही पुलिस के साथ वो भीतर धरढ़ाती हुई घुस गई कहिए क्या चाहिए आपको बच्चों को चुरा कर कहा रखा है निकालो सबको बाहर आईए आप खुद ही देख लीजिए पुलिस वाले जब अंदर गए तो उन्होंने पूरे घर की तलाशी ली पर कुछ ना मिला बलकि देखा सब बच्चे अपनी टेबल कुर्सियों पर बैठे पढ़ रहे हैं आपने तो रिपोर्ट लिखवाई थी कि यहां बच्चों से गलत काम करवाया जाता है उनको नशे की दवाई खिलाई जाती है वो ड्रक्स बेचने का काम करते हैं अब मैंने तो यही सुना था जूठी रिपोर्ट लिखवाने के जुर्म में अब आपको ही अरेश्ट करना पड़ेगा चलिए यहां से कुछ सालों में मीनू की शादी हो गई उसके पती अजे ने आकर पूरा बाल आश्रम समहाल लिया अब सरकार भी उनके बाल आश्रम को अनुदान देने लगी जादुई पर्स ने उनका पूरा जीवन बदल दिया